दोस्तों क्या आपने भी मेरी तरह शाओमी का अभी तक टीवी पर्चेस नहीं किया है अभी तक नहीं किया है दोस्तों अगर आपने टीवी पर्चेस तो आपने बहुत ही अच्छा काम किया है क्योंकि आने वाले टाइम में शाओमी के और बहुत ही द्माकेदार और मज़ेदार टिवी आने वाले हैं तो आगे इस वीडियो में मैं आपको उसके बारें बताता हूँ लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तो जरा इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने इस चैनल हिंदुस्तानी हलपर को सब्सक्राइब भी कर लीजिए साथ ही साथ इस घंटी के निशान को दवाईए और हमारी लेटेस्ट वीडियो उसके फॉरल लुफ्त उठाइए हेलो दोस्तो मेरा नाम अपने शुक्ला करता हूँ आपका स्वागत इस नए वीडियो में दोस्तो आगे बढ़ने से पहले माई चैनल को सब्सक्राइब जरू करिएगा ऐसी यूस्फुल वीडियो के लिए दोस्तो कल ही रिपोर्ट आई 28 मार्श को कि शाउमी की ओर से चाइना में एक नई टीवी लॉंच हुई है दोस्तो मैं आपको बता दू कि इंडिया में अभी तक लॉंच हुआ है शाउमी के दो वर्जिन के टीवी एक है MI4 और दूसरा है MI4A MI4 में आपको दो वी रिएड मिलते है 40 और 32 इंच का और दोस्तो शाउमी का जो 4 है उसमें आपको मिलता है एक ही विरियंट 55 इंच का 55 वाला 40 जार का और ये वाला दोस्तो आपको थोड़े सस्ते मिल जाता है 4A यहां पर दोस्तों इंडिया में यह launch हो गया था और बहुत ही धमाके के साथ भी का बहुत ही लोग इसको पसंद किये दोस्तों जो MI का 4 है वो काफी लोगों के दिल पे राज किया आप दोस्तो MI का बहुत ही धमाके दाएग टीवी लॉंच हुआ है चाइना में कल ही दोस्तों यह लॉंच हुआ है उसका नाम है MI4S 4E Series का यह अपग्रेड़ेट वड़ देना दोस्तों यह है 4S अब इसमें क्या खासियत है मैं आपको धीरे धीरे बताता हूँ मैं आपको वो technical specifications नहीं बताऊंगा वसे एक overview दूँँगा उसके लिए आप description को check कर सकता है वहाँ पर सारी चीज़े आपको अच्छे समझाई गई है दोस्तों यह TV भी 4K है इसमें आपको HDR display मिलता है दोस्तों साथ ही साथ इसकी एक और खासियत है कि इसमें आपको AI remote control मिलता है मतलब की artificial intelligence इसका यह मतलब की ऐसे टीवी रहेगी आपका दीजे टीवी को की sleep after 20 minutes तो वह अपने आप 20 minutes बाद दोस्तों sleep point में चली जाएगी आप उसको कह देंगे shutdown after बना रहो तो एक घंटे बाद वो बंद हो जाएगा आप कहेंगे channel बदलो तो उससब बदल देगा बस दोस्तों मैं आपको यह बता दो कि इसकी जो कीमत है जिसके बारे में आप परशान होंगे वह है दोस्तो 2999 Chinese one इसका मतलब की इंडिया में गर हम कीमत देखें तो यह होगा करीब 31,000 रूपीज हो सकता है दोस्तों जब यह इंडिया में लांच हो थोड़ा सा महंगा हो जाए क्योंकि यहां पर आपको इंपोर्ट ड्यूटी होगा यह सब होगा लेकिन दोस्तों मुझे नहीं उमीद है कि बहुत जादा महंगा होगा क्योंकि Xiaomi इसी बात के लिए famous है कि वो चाइना से यहां भी समान ले आता है लेकिन फिर भी काफी सस्तेम बेचता है कि वो चाइना से यहां भी समान ले आता है